नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे केंद्र सरकार की तरफ से कोरोना गाइडलाइन को एक बार फिर से बढ़ा दिया गया है। इसके बारे में हम पूरी जानकारी आगे हम विस्तार से बताएंगे। कोरोना महामारी की दूसरी लहर ने पूरे देश में सबसे ज़्यादा तबाही मचाई। कोरोना महामारी की दूसरी लहर में सबसे ज़्यादा लोग संक्रमित हुए और सबसे ज़्यादा लोगों की मौत भी हुई। लेकिन कोरोना की दूसरी लहर के कारण देश के ज़्यादातर राज्यों में लॉकडाउन का ऐलान किया गया था, जिसके बाद से पूरे देश में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में लगातार कमी देखी जा रही है। वहीं कोरोना की कमी को देखते हुए केंद्र सरकार ने कहा है कि कई राज्यों में अभी भी कोरोना एक्टिव मामलों में संख्या बढ़ी हुई है, जिसके चलते केंद्र सरकार ने मौजूदा कोविड 19 नियंत्रण दिशा निर्देश को 30 जून तक के लिए बढ़ा दिया है। गृह मंत्रालय ने कोविड 19 नियंत्रण दिशा निर्देश को 30 जून तक बढ़ाने जाने के आदेश के साथ ही कहा है कि जिन राज्यों और जिलों में कोरोना संक्रमण के मामले अभी ज़्यादा हैं, वहां पर कोरोना संक्रमण को कम करने के लिए तेज़ी से उपाय किए जाने चाहिए। केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने एक आदेश में कहा कि देश के कुछ राज्यों में कोरोना संक्रमण के मामलों में गिरावट देखी गई है। उनका कहना है कि कोरोना संक्रमण के उपायों को सख्ती से लागू किए जाने के कारण दक्षिण और पूर्वोत्तर के कुछ इलाकों को छोड़कर देश के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में नए और एक्टिव कोरोना के मामलों में गिरावट देखी गई है। भल्ला ने बोलते हुए यह भी कहा कि भले ही देश भर में कोरोना संक्रमण की स्पीड बीते कुछ दिनों में कम हुई है, लेकिन अभी भी कोरोना एक्टिव केस काफ़ी संख्या में है, जिसके कारण कोरोना नियंत्रण के उपायों को सख्ती से लागू कराया जाएगा। केंद्रीय गृह सचिव ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्य सचिवों को आदेश जारी करते हुए कहा कि स्थानीय स्थिति की आवश्यकता और संसाधनों के आकलन करने के बाद चरणबद्ध तरीके से पाबंदियों में रियायत देने पर विचार किया जा सकता है। आपको बता दें कि इससे पहले गृह मंत्रालय ने 29 अप्रैल को केंद्र शासित प्रदेशों से निर्देश देते हुए कहा था कि अधिक संख्या वाले जिलों में कंटेनमेंट जोन बनाएं और जहां तेजी से लोगों का टेस्टिंग करें। इसके साथ ही साथ गृह मंत्रालय ने राज्यों से कहा कि उन जिलों की पहचान करें जहां पर पॉजिटिव रेट 10 प्रतिशत से ज़्यादा है। बिहार समेत पूरे देश में एक समय था जब कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या बेतहाशा वृद्धि हो रही थी। पिछले 24 घंटे में एक लाख से अधिक संक्रमित मरीजों की पहचान हो रही थी। वहीं बिहार में एक दिन में पंद्रह हज़ार से अधिक संक्रमित मरीजों की पहचान हो रही थी, जो कि बिहार में उस समय के सबसे ज़्यादा एक्टिव मरीजों की संख्या थी। लेकिन लॉकडाउन लगने के बाद से अब बिहार में 2000 से अधिक संक्रमित मरीजों की पहचान हो रही है। बिहार में 5 मई से लॉकडाउन की घोषणा की गई थी, यह 1 जून तक जारी रहेगी। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि लॉकडाउन लगने से पूरे देश में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में कमी आई है, लेकिन अभी भी एक्टिव मरीजों की संख्या पूरे देश में ज़्यादा है। इसीलिए केंद्र सरकार ने 30 जून तक के लिए जो गाइडलाइन है, कोरोना की गाइडलाइन है, उसे बढ़ा दी है। हम सबको जो है उस गाइडलाइन को पालन करना चाहिए। तो ये थी कोरोना गाइडलाइन को लेकर जानकारी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।